Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ ये बहुत ही यूनिक pinwheel tikki की रेसिपी, जो कि बहुत ही यूनिक रेसिपी है और इसे बनाया भी मैंने बहुत ही ज़्यादा यूनिक तरीके से है। बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसे बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है देखने में और खाने में ये उससे भी कहीं ज़्यादा डिलीशियस है। जितना एपेटाइटिंग इसको देखकर आपको फील हो रहा है, जब आप इसे बनाएंगे तो आपको लगेगा वाओ, इसे बनाना तो कितना आसान था। तो फिर चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक बोल में ले लेंगे दो कप गेहूं का आटा। नॉर्मल गेहूं जो हम रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं वही आटा मैं यूज़ कर रही हूँ। और अब इसके बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले। साथ ही डाल दें एक बड़ा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स और इसके बाद इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। क्योंकि हमने इसका डो लगाना है तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले ले लिया है एक कप पानी। दो कप गेहूं का आटा लिया था इसलिए एक कप पानी तो लगेगा ही। तो पहले आप एक कप पानी डाल लें और उसके बाद इसका आटा लगा लें। बहुत ही सॉफ्ट आटा आपने लगाना है, जिस तरीके का हम रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं बिल्कुल उसी तरीके का। और देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसे अच्छे से गूंद लेंगे। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी और ले रही हूँ और इसी तरीके से इसे अच्छे से गूंद कर एक सॉफ्ट सा आटा तैयार कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से गूंद चुका है। तो अब इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, जिससे कि ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और एक परफेक्ट डो हमें मिल जाएगा। पाँच से सात मिनट आपको लग जाएंगे इसको अच्छे से नीड करने में। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अच्छे से ये गुन चुका है। तो अब आप इसे इस तरीके से अंदर की तरफ टक कर लेंगे और फिर इसके बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे रेस्ट पर रख देंगे। इस तरीके से थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लें और फिर किसी किचन टॉवल से ढककर इसे 20 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। और जब तक ये रेस्ट पर है तब तक इसकी वेज स्टफिंग हम रेडी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। अब आप इन्हें अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, साथ ही डाल देंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक बड़ा चम्मच चाट मसाला। इसके साथ ही मैंने ले लिया है एक कप बारीक कटा हुआ प्याज और आधा कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। कोई भी सब्जियां आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और देखिए इसे इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर फ़िलहाल सिर्फ प्याज और शिमला मिर्च लिए हैं, आप चाहें तो कैरेट भी इसमें डाल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी स्टफिंग जो है वो बनकर रेडी हो चुकी है। सभी मसालों को और सब्जियों को मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए, हमारी वेज स्टफिंग बनकर के तैयार हो चुकी है। तो 20 मिनट बाद ये देखिए हमारा डो भी अच्छे से सेट हो गया है। एक बार और आप इसे अच्छे से गूंद लेंगे, यानी कि अच्छे से नीट कर लेंगे। और इसके बाद इसे इस तरीके से तीन या चार पार्ट्स में डिवाइड कर लें, जितना भी आपका डो है। यहाँ पर मैं फ़िलहाल इसे तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ। और इनमें से एक बड़े साइज़ की बॉल उठाकर इस तरीके से इसे अच्छे से फ्लैट कर लेंगे। जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं तो उसके लिए लोई को रेडी करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है एक चॉपिंग बोर्ड और इसमें ये गेहूं का आटा थोड़ा सा डस्ट कर लूँगी ताकि ये चिपके नहीं, और जितना ये हाथ से फ्लैट हो सकता है उतना इसे पहले हाथ से फ्लैट कर लेंगे, उसके बाद हम बेलन का यूज़ करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इतना मैंने अच्छे से इसे फ्लैट कर लिया है और अब मैं बेलन की हेल्प से इसे बेल लूँगी बिल्कुल राउंड शेप में रोटी की तरह। तो बहुत ज़्यादा पतला आपने नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है, बिल्कुल इस तरीके से आप बेल लें। देखिए इसकी थिकनेस आपको दिख पा रही होगी, बिल्कुल इतनी रखनी है आपने। और अभी हमारा बिलकर अच्छे से तैयार हो चुका है। अब लगाएंगे हम इसमें स्टफिंग जो हमने बनाकर रेडी की हुई थी। इस तरीके से आप दो से तीन चम्मच आराम से इसमें लग जाएंगे। बहुत ही अच्छे से स्प्रेड कर ले यूनिफॉर्मली। देखिए गाइस, मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। तो अब आपने क्या करना है, इसका एक रोल बनाना है। बिल्कुल इस तरीके से आपने इसको टाइटली एकदम रखना है और थोड़ा सा इसको टाइट भी करते जाएंगे और रोल बनाते जाएंगे। बहुत ही इजीली ये बन जाता है। और सबसे बड़ी बात, एक बार में बहुत सारे pinwheel tikki आप इससे बना सकते हैं, क्योंकि आपको एक एक रोटी बेल कर स्टफ़ नहीं करना है। जिन लोगों को इस तरीके से आलू पराठा वगैरह बनाने में प्रॉब्लम होती है, स्टफिंग करना नहीं आता, वो भी इसे इजीली बना सकते हैं। और अब इस तरीके से नाइफ़ की हेल्प से आप इसे कट कर लें। साइज़ अपनी पसंद के अकॉर्डिंग बड़ा या छोटा आप ले सकते हैं। फ़िलहाल मैं इतने बड़े साइज़ में इसे कट कर रही हूँ, यानी कि मैंने चार पीस किए हैं, उसमें से एक पीस उठाकर इस तरीके से आपको अपनी उंगलियों की हेल्प से इसे फ्लैट कर देना है। तो बस ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से फ्लैट कर लेंगे और ये हमारी pinwheel tikki एकदम बन करके तैयार हो चुकी है। ये देखिए इस तरीके से मैं दूसरी टिक्की भी बनाकर रेडी कर लूँगी। बहुत ही यूनिक स्टाइल है इसे बनाने का और सबसे बड़ी बात ये बहुत जल्दी बन जाती हैं। तो देखिए यहाँ पर उस डो से इतने बड़े पीस बनकर तैयार हुए हैं। आप चाहें तो इस तरीके से इसे एक बार और बीच में से कट करके आप छोटी-छोटी pinwheel टिक्कियाँ भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। ये देखिए जैसे कि इस साइज़ की, और ये दूसरा भी मैंने बनाकर रेडी कर लिया। तो बिल्कुल सेम इसी प्रोसेस से आप बाकी के बचे डो से भी टिक्की बनाकर पहले रेडी कर लें
और फिर हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे।
तो यहाँ पर मैंने पैन में थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया हम यहाँ पर इसे शैलो फ्राई करने वाले हैं, जिससे कि ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं होगा। और इस तरीके से एक एक करके आप इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा चम्मच से ऑयल इसके ऊपर भी लगा दें। एक दो मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये अच्छे से क्रिस्पी हो गई हैं, तो उस टाइम पे आप इन्हें टर्न कर लें। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर कलर इसमें आ गया है। दोनों तरफ से आपने इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है और गैस का फ्लेम आपने लो मीडियम रखना है।
ये देखिए गाइस, दो से तीन मिनट बाद ये इस तरफ़ से भी अच्छे से सिक चुकी हैं, यानी कि हर तरफ़ से ये परफेक्टली सिक चुकी हैं। बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर इसमें आ चुका है। तो अब आप इसे एक टिश्यू पेपर प्लेट में निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल अच्छे से एब्सॉर्ब हो जाए और इसमें कोई ऑयल ना रहे। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है ये। इसी तरीके से आप बाकी बची टिक्कियों को भी रेडी कर लेंगे। वाओ, कितना सुंदर कलर इसमें आया है। ये देखिए गाइस, मैंने बाकी के डो से भी इसी तरीके से टिक्की बनाकर रेडी कर ली है और इसे भी सेम इसी प्रोसेस से मैं फ्राई कर लूँगी। तो गाइस, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये देखिए, मैं आपको एक पीस तोड़ कर दिखाती हूँ। बाहर से एकदम क्रिस्पी बनी है और अंदर से सुपर सॉफ्ट। ये वेजेस की स्टफिंग तो बहुत ही ज़्यादा कमाल की लगती है इसमें। इस तरीके से क्रिएटिवली आप कोई भी नाश्ता बच्चों को देते हैं तो उन्हें ज़रूर पसंद आएगा और वो इसे ज़रूर इंजॉय करेंगे। इस तरह इनडायरेक्टली आप सारी वेजेस बच्चों को खिला सकते हैं। आप इसे veg tikki roll भी कह सकते हैं क्योंकि बहुत से लोग इसे टिक्की रोल भी कहते हैं। तो गाइज़, अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब करना मत भूलना मेरे channel CookingShooking with Pooja को। मिलते हैं इसी तरीके की और नई नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and stay healthy with your loved ones.